Hello friends, welcome to my YouTube channel Buds and Bloom. It's my first video to you. अक्सर हमने देखा है कि लोग तुलसी के पौधे को लेकर बहुत परेशान रहते हैं कि हमारा पौधा बढ़ नहीं रहा, ज़्यादा गर्मी की वजह से सूख रहा है। तो आज हम जानेंगे कि कैसे हम तुलसी के पौधे की देखभाल करें ताकि वो सालों साल हरा भरा रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, कभी भी तुलसी का पौधा एक ही पॉट में एक पौधा नहीं लगाना चाहिए। या तो इकट्ठे से दो पौधे लगाएँ या एक पॉट में अगर कोई दूसरा भी पौधा लगा है तो उसी में तुलसी का पौधा लगा दीजिए। वो इसलिए कि अकेलापन किसी को भी अच्छा नहीं लगता, पौधों को भी अच्छा नहीं लगता। जैसे हम सबके बीच में रहना पसंद करते हैं, वैसे पौधे भी पसंद करते हैं कि उनके आसपास और पौधे हों। और उसके बाद हम बात करते हैं मिट्टी की, तो तुलसी की मिट्टी बनाने के लिए, पौधे को लगाने के लिए मिट्टी को हार्ड नहीं रखना है, मिट्टी को थोड़ा सा सॉफ्ट बनाएंगे और उसको सॉफ्ट बनाने के लिए आप उसमें सैंड ऐड कर सकते हैं, वर्मी कंपोस्ट ऐड कर सकते हैं। और अब बात आती है कि गर्मी की, तो आजकल जब टेम्परेचर 45-46 के ऊपर चला गया है तो आपको पौधे को सुबह शाम पानी देना है और अच्छे से शावरिंग भी करनी है। पूरे पौधे को पानी से नहला देना है, लेकिन पौधे की मिट्टी को पूरा गीला नहीं रखना है। अगली बार पानी तब देना है जब पानी मिट्टी के ऊपर की परत सूख जाए। अब बात करते हैं कि खाद की, तो गर्मी के मौसम में हमें ज़्यादा दिन ज़्यादा खाद देने की ज़रूरत नहीं होती है। वैसे भी बहुत गर्मी है, गर्मी की वजह से अगर हम ज़्यादा खाद देंगे तो हमारे पौधे उसे बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। फिर भी अगर आपको लगता है कि पौधे की पत्तियां पीली हो रही हैं तो आप गोबर खाद का लिक्विड या वर्मी कंपोस्ट का लिक्विड बना करके डाल सकते हैं। केमिकल खाद का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना है क्योंकि गर्मी ज़्यादा है तो केमिकल पौधों में नहीं डालेंगे हम। उसके बाद बात आती है कि जब तुलसी के ऊपर बीज बनने लगता है तो आपको उन्हें साथ साथ हटाते हटाते जाना है, क्योंकि जब ये बीज पकने लगते हैं तो तुलसी सूखने लगती है। और एक बार जब पौधा सूखने आ सूखने पे आ जाता है तो फिर आप उसे रिवाइव करवा नहीं सकते, वो बहुत मुश्किल से फिर रिवाइव हो पाता है। इसके साथ साथ ही जब आप बीज तोड़ते जाएंगे तो आपका पौधा बहुत बुशी भी बनता रहेगा और हरा भरा भी रहेगा, स्वस्थ रहेगा सालों साल। उम्मीद करते हैं करती हूँ कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर कुछ भी इस वीडियो में अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन दबाएं और चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो फिर मिलती हूँ किसी और टॉपिक पर आपके साथ। Bye, take care, bye bye.